हेलो दोस्तों, चलिए हम लोग पढ़ेंगे अपना इनऑर्गेनिक रिएक्शन ट्रिक। हम लोग आ चुके हैं पार्ट नंबर 23 में और देखिए कितना आसान ये रिएक्शन है, बस प्लस माइनस का ख्याल करना है, कब प्लस होगा, किस पर कितना प्लस होता है, कितना माइनस होता है, बस यही आपको ख्याल करना है। क्लास ट्वेल्व का रिएक्शन है, सब लिखा हुआ है reaction of metal sulphide, यानी metal sulphide रिएक्शन करेगा, metal sulphide रिएक्शन करेगा HCl के साथ करेगा। metal sulphide आप समझ रहे हैं कि जैसे कैल्शियम सल्फाइड हो गया, एल्युमिनियम सल्फाइड हो गया, ये सब रिएक्शन करेगा और रिएक्शन करने के बाद देखिए क्या प्रोडक्ट देता है। तो चलिए पहला नंबर हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर C A S plus H C L है। चलिए कैल्शियम पे होगा दो प्लस और सल्फर पे होगा दो माइनस, आप बिल्कुल समझ रहे हैं। हाइड्रोजन पर होगा एक प्लस और क्लोरीन पर होगा एक माइनस। क्या इतना आपको आ रहा है? यदि आपको प्लस माइनस डिसाइड करने आ गया ना, एटम पे कितना प्लस होगा कितना माइनस होगा, ये सब यदि आपको आ गया ना डिसाइड करने, और ये डिसाइड क्या करना है, हाइड्रोजन से लेकर कैल्शियम तक आपको चार्ज याद होना चाहिए। यदि आपको हाइड्रोजन से लेकर कैल्शियम तक चार्ज याद है, मतलब कौन कितना प्लस बनाता है कौन कितना माइनस बनाएगा, इसका यदि ख्याल है, यानी आयन आपको थोड़ा सा मालूम है, तो आप, आपके लिए रिएक्शन बिल्कुल ए बी सी डी की तरह लगेगा। तो चलिए इसका प्लस और इसका माइनस बिल्कुल जुटेगा, प्लस माइनस माइनस प्लस को जोड़ते हैं तो कैल्शियम पे दो प्लस और क्लोरीन पर एक माइनस जोड़ कर देख लीजिए सी ए सी एल टू आएगा, बिल्कुल आएगा, और आप आसानी से सी ए सी एल टू लिख सकते हैं। आगे बढ़िए, अब अब इस दोनों को आप जोड़िए, हाइड्रोजन पे प्लस है, सल्फर पे दो माइनस है। अब देखिएगा जब इसको जोड़िएगा तो एच टू एस आएगा कि नहीं आएगा, एच टू एस बिल्कुल आएगा, तो आप लिख दीजिए एच टू एस, क्या तकलीफ है, यानी वही कुल मिलाकर आपको आना चाहिए कितना प्लस कितना माइनस होता है, ये सब आपको आना चाहिए। तो चलिए बैलेंस का बात है, एक कैल्शियम एक कैल्शियम, एक सल्फर तो एक सल्फर, हाइड्रोजन एक तो हाइड्रोजन दो, इसलिए यहाँ पर हम देंगे दो। अब ये दो क्लोरीन तो दो क्लोरीन, कहाँ कुछ तकलीफ हुआ, एकदम बिल्कुल आसान था। तो चलिए एक नंबर तो आप पढ़ लिए हैं, अब इसी में एक और है, इसको इरेज करते हैं, अब नीचे वाला समझाते हैं। अब रहा इसको समझाते हैं तो A L two S three है, आप अपने से भी बना सकते हैं, हमको मालूम है आप अब बना सकते हैं। चलिए इसका चार्ज डिसाइड करते हैं। अल्युमिनियम पर तीन प्लस हमको मालूम है, सल्फर पर दो प्लस हमको मालूम है, नहीं मालूम है तो ये वाला तीन इसको भेजिए, ये वाला दो इसको भेजिए, क्योंकि वही आया था। चलिए हाइड्रोजन पे एक प्लस, क्लोरीन पर एक माइनस होता है। अब इसका प्लस इसके माइनस से जोड़ देना है, यानी अल्युमिनियम पे तीन प्लस होता है और क्लोरीन पर एक माइनस, और जब इसको जोड़ देंगे तो A L C L three हो जाएगा। ये तीन इसके बेस में चला जाएगा, यहाँ का एक इसके बेस में चला जाएगा। अब प्लस माइनस को हटा देते हैं सिंबल को, ठीक।
तो हो जाएगा A L C L three. कोई तकलीफ आपको? एल्युमिनियम क्लोराइड है बाबू। अब चलिए बीच वाला को जोड़ लीजिए, माइनस प्लस को जोड़ लीजिए। हाइड्रोजन पे एक प्लस है, सल्फर पे दो माइनस है, इसको आप जोड़िएगा तो एच टू एस हो जाएगा। हाइड्रोजन सल्फाइड बोलते हैं बाबू, एच टू एस ये हो जाएगा। अगर वीडियो यदि आपको लगेगा कि फास्ट है, स्पीड ज़्यादा है मेरा, तो आप ज़रूर कमेंट में बोलिएगा, स्पीड हम कम कर देंगे, ठीक है। तो चलिए बैलेंस का बात है, दो एल्युमिनियम है तो यहाँ पर दो से मल्टीप्लाई करेंगे, हो गया दो एल्युमिनियम। सल्फर तीन गो है तो चलिए तीन से मल्टीप्लाई कर दिए, सल्फर हो गया। अब हाइड्रोजन को देखिए, यहाँ पर एक है, यहाँ हाइड्रोजन तीन दूना छः गो है, इसलिए छः से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। क्लोरीन छः गो हो गया तो दो तीन छः, टू थ्री या six, chlorine also is present in the right side of the reaction. बिल्कुल आप देख सकते हैं कि रिएक्शन के दाहिने साइड मेरा दो तीन छः गो क्लोरीन है, यहाँ भी छः गो क्लोरीन है। बिल्कुल मेरा रिएक्शन कंप्लीट हो गया। कहाँ देख रहे हैं आप, रिएक्शन कंप्लीट है। तो यही सब रिएक्शन है, बस आपको प्लस माइनस आना चाहिए। तो चलिए, अच्छा लगा तो ज़रूर आप शेयर कीजिएगा और थोड़ा सब्सक्राइब भी कीजिए लोग, ताकि हमको अच्छा लगेगा और भी हमको हिम्मत बनेगा। और कमेंट कीजिए कि वीडियो कैसा था, स्पीड ज़्यादा था कि कम था, ताकि हम अगले समय में ध्यान देंगे। चलिए दोस्तों, वीडियो एंड होता है, इसको शेयर कीजिए अपने दोस्तों में ताकि वो भी पढ़ें। चलिए बाय।